हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel option trading technical analysis में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे डेली एनालिसिस को फॉलो करते होंगे तो आज आप लोगों ने अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया होगा। तो चलिए देखते हैं कल के दिन Bank Nifty और निफ्टी में कैसा कामकाज हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, पहले हम देखेंगे Bank Nifty और उसके बाद देखेंगे निफ्टी। तो आप लोग देख सकते हैं हम निफ्टी बैंक के चार्ट पे आ चुके हैं। तो दोस्तों पहले हम बात करेंगे आज हमने कौन-कौन सा ट्रेड लिया था और किस लॉजिक पे लिया था। चलिए दोस्तों अब हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, हम यहाँ पे एक ट्रेड बनाए थे पी साइड के तरफ, ठीक है दोस्तों, जो कि अप्रोक्सीमेट लेवल है बयालीस हज़ार आठ सौ पचास का। हालांकि मैंने कल के एनालिसिस के वीडियो के अंदर कहा था ये लेवल टूटेंगे तो हम यहाँ पे जो है कम क्वांटिटी के साथ पी बाई करेंगे, ठीक है दोस्तों। अगर आप लोगों ने एनालिसिस की वीडियो डेली अगर फॉलो किया होगा तो आज के दिन प्रॉफिट बनाया होगा। तो यहाँ पे हमने एक ट्रेड बनाया था और उसके बाद हमने यहाँ तक जो है मूवमेंट कैप्चर किया था, ठीक है दोस्तों। यहाँ तक हमने मूवमेंट कैप्चर किया था जो कि एक साइकोलॉजिकल लेवल था बयालीस हज़ार पाँच सौ का, और अच्छा प्रॉफिट बना आज के दिन, बहुत ही अच्छा प्रॉफिट बना। और जिन्होंने हमारे एनालिसिस को फॉलो किया होगा उन्होंने भी आज के दिन प्रॉफिट बनाया होगा। तो चलिए देखते हैं कल के दिन Bank Nifty में कैसा कामकाज हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, पहले चार्ट को हम थोड़ा सा क्लियर कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, अब हमें कौन-कौन सा लेवल देखना है, किस लॉजिक पे ट्रेड लेना है, वो सारी चीज़ें देखेंगे। देखिए दोस्तों, पहले आप लोग ना एक चीज़ मैं आप लोग को बता देना चाहता हूँ, कभी भी अगर मार्केट के अंदर प्रॉफिट में हो ना तो आप लोगों को ना रेंडमली ट्रेड नहीं लेना चाहिए, ठीक है दोस्तों। क्योंकि अगर सपोज करिए आप लोगों ने एक ट्रेड बना लिया और उसके अंदर आप लोगों ने सोलह सौ की प्रॉफिट कर ली, ठीक है दोस्तों, और उसके बाद आपने दोबारा ट्रेड ले लिया, अगर आप लोगों के अगेंस्ट चला गया ना तो आप लोगों का भैया वहाँ पे लॉस होने वाला है, ठीक है दोस्तों। तो ऐसे रैंडमली ट्रेड से बचें। अब चलिए देखते हैं इंट्राडे के बेस पे कौन-कौन सा लेवल निकल के आ रहा है कल के दिन ट्रेड करने के लिए। तो देखिए दोस्तों, अगर कल के दिन गैप अप ओपनिंग होती है वो लेवल कौन सा होगा, चलिए हम मार्क कर लेते हैं ताकि आप लोगों को जो है चीज़ें यहाँ पे क्लियर पता लग सके। देखिए यहाँ पे अगर कल के दिन bank Nifty gap up opening होती है जो कि लेवल है बयालीस हज़ार आठ सौ चौंसठ का, अगर इसके ऊपर कल के दिन गैप अप ओपनिंग होती है तब हम यहाँ पे ना कम क्वांटिटी के साथ हम कॉल बाई करेंगे, यानी कि हम सी के अंदर बैठेंगे यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे हम सी के अंदर बैठेंगे अगर इस लेवल पे अगर कल के दिन गैप अप ओपनिंग होती है और यहाँ पे पंद्रह मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाएगी तब हम यहाँ पे सी में बैठेंगे, ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा लेवल, ठीक है दोस्तों। अब चलिए उसके बाद यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, अगर यहाँ पे पंद्रह मिनट का कैंडल नहीं सस्टेन कर पाएगी तब हम यहाँ पे जो है इमीडिएट पुट की एंट्री बनाएंगे, ठीक है दोस्तों। और पुट की एंट्री बनाएंगे हम यहाँ पे नौ बज के पैंतीस मिनट पे पुट की एंट्री बनाएंगे। और पहला टारगेट की यहाँ पे जो बात करें हम तो पहला टारगेट हमारा रह सकता है पी साइड की तरफ, वो रहेगा ये वाला लेवल जो कि अप्रोक्सीमेट लेवल है बयालीस हज़ार छः सौ इकहत्तर का। और दूसरा टारगेट की बात करेंगे तो ये हमारा फाइनल टारगेट होगा ये वाला लेवल। ठीक है दोस्तों, आप लोग अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लें। ठीक है दोस्तों, जो कि लेवल है बयालीस हज़ार तीन सौ इक्यासी का। अगर इसके नीचे कल के दिन अगर जाती है Bank Nifty तो अच्छा खासा गिरावट देखने को मिल सकती है। ठीक है दोस्तों, आप लोग जो है ये लेवल अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लें। अब सपोज करिए अगर कल के दिन गैप डाउन खुलती है वो कौन सा लेवल होगा, चलिए हम पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे जाते हैं ताकि वहाँ पे जो है लेवल हमें क्लियर दिखाई दे सके। देखिए अगर दोस्तों अगर इस लेवल पे गैप डाउन ओपनिंग होती है कल के दिन Bank Nifty, जो कि अप्रोक्सीमेट लेवल है बयालीस हज़ार दो सौ बाईस का लेवल, अगर यहाँ पे ओपनिंग लेती है कल के दिन Bank Nifty तो दोस्तों आप लोग सावधान रहे। इसके नीचे आप लोगों को देखिए ये एक हर्डल सपोर्ट के रूप में कल के दिन काम करेगा। देखिए एक बार सपोर्ट लिया गया, दो बार यहाँ से सपोर्ट लिया गया, उसके बाद रजिस्टेंस लिया गया, फिर यहाँ पे सपोर्ट लिया गया। अगर यहाँ पे कल के दिन गैप डाउन खुलती है तो हमें यहाँ पे इमीडिएट पुट नहीं बाई करना, हमें वेट करना। अगर यहाँ पे पंद्रह मिनट का कैंडल नहीं सस्टेन कर पाती है तब हम यहाँ पे कम क्वांटिटी के साथ पीई बाई करेंगे और पहला टारगेट हमारा ये वाला लेवल रहेगा जो कि एक साइकोलॉजिकल लेवल है बयालीस हज़ार का। ठीक है दोस्तों, आप लोग अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लें और उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे अच्छा खासा सी साइड की तरफ एंट्री मिलेगा। जब यहाँ पे पंद्रह मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाएगी तब हम यहाँ पे सी साइड की तरफ जाएंगे और पहला टारगेट हमारा रहेगा बयालीस हज़ार दो सौ बाईस का, दूसरा टारगेट हमारा रहेगा बयालीस हज़ार तीन सौ इक्यासी का और तीसरा और फाइनल टारगेट होगा बयालीस हज़ार छः सौ इकहत्तर का, तीसरा टारगेट हमारा फाइनल टारगेट होगा। ठीक है दोस्तों, ये तो हो गया गैप अप और गैप डाउन वाला सिनेरियो। अब सपोज करिए अगर कल के दिन फ्लैट खुलती है, वो लेवल कौन-कौन से हमें देखने होंगे। देखिए अगर बयालीस हज़ार तीन सौ इक्यासी से लेकर के और ये जो लेवल है बयालीस हज़ार अप्रोक्सीमेट लेवल मैं आप लोग को जो है बता देता हूँ ताकि आप लोग अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लें, बयालीस हज़ार छः सौ इकहत्तर तक, बयालीस हज़ार तीन सौ इक्यासी से लेकर बयालीस हज़ार छः सौ इकहत्तर के बीच में अगर कल के दिन Bank Nifty ओपनिंग होती है लिटिल बिट गैप अप या लिटिल बिट गैप डाउन, तो हमें यहाँ पे लेवल का वेट करना है। या तो बयालीस हज़ार छः सौ इकहत्तर को अगर जब ब्रेकआउट करेगी तब हम यहाँ सी साइड की तरफ जाएंगे, वो भी कम क्वांटिटी के साथ, और टारगेट यहाँ पे सौ पॉइंट का ही रखना है। या फिर नीचे की तरफ ब्रेकडाउन करेगी बयालीस हज़ार तीन सौ इक्यासी को, तब हम यहाँ पे पुट बाई करेंगे, वो भी कम क्वांटिटी के साथ, और टारगेट यहाँ पे जो है सौ पॉइंट का ही रखना है। ठीक है दोस्तों, सारी कंडीशन जो है मैंने आप लोगों को बता दिया और आप लोग जो है इसको फॉलो भी करिएगा। ऐसा नहीं है आपने इधर देखा और उधर जाके रेंडमली ट्रेड कर दिया और उसके बाद जो है आप लोग मैसेज करते हो सर अब हम क्या करेंगे, अब हम कॉल लें या पुट लें। देखिए दोस्तों, पैसा आपका होता है, ठीक है, और जो ब्रोकर को आप यूज़ करते हो, कोई भी यूज़ करते हो, वो आपका होता है, ट्रिगर भी आपका होता है, ठीक है। तो उसके अंदर मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ, ये आपका होता है, ये आप देखिए आपको कहाँ पे प्रॉफिट बुक करना है, कैसे करना है। आप लोग जो है एनालिसिस की वीडियो पूरा ध्यानपूर्वक से देखते नहीं हो और उसके बाद जो है वहाँ पे हमें मैसेज कर कर के हमें परेशान करते हो, तो ये अच्छी बात नहीं है।
अब चलिए देखते हैं निफ्टी का क्या हाल चाल है और कल के दिन कैसा कामकाज कर सकती है। तो चलिए दोस्तों अब निफ्टी के अंदर चलते हैं। तो देखिए दोस्तों, अब हम निफ्टी के चार्ट पे आ चुके हैं। तो आज के दिन निफ्टी भी वैसा ही मूवमेंट दिखाया जैसा कि Bank Nifty के अंदर मूवमेंट दिखाया, और ये वाला जो मूवमेंट था ये हमने Bank Nifty के अंदर कैप्चर किया था और यहाँ तक मूवमेंट कैप्चर किया था। ठीक है दोस्तों, अब चलिए देखते हैं निफ्टी के अंदर कल के दिन कैसा कामकाज हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, पहले हम चार्ट को थोड़ा क्लियर कर लेते हैं ताकि हमें यहाँ पे चीज़ें क्लियर दिखाई दे सके। तो देखिए दोस्तों, अब जो है हम लेवल देखते हैं हमारा कौन कौन सा लेवल जो है निकल के आ रहा है। तो देखिए, अगर कल के दिन निफ्टी गैप अप ओपनिंग होती है वो कौन सा लेवल होगा, चलिए हम लेवल मार्क कर लेते हैं। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर मार्क करा करो लेवल को। ये वाला लेवल होगा जो कि अप्रोक्सीमेट लेवल है 18,140 का। अगर इसके ऊपर कल के दिन निफ्टी गैप अप ओपनिंग होती है जो कि लेवल है 18,140 का, अगर इसके ऊपर कल के दिन निफ्टी गैप अप ओपनिंग होती है तो हमें यहाँ पे वेट करना है। जब यहाँ पे 15 मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाएगी तब हम यहाँ पे कॉल बाय करेंगे और कम क्वांटिटी के साथ कॉल बाय करेंगे, क्योंकि कॉल हमारे लिए यहाँ पे रिस्की रह सकता है, हो सकता है यहाँ पे सेलिंग प्रेशर आ सकती है। आप लोग यहाँ पे खुद देख सकते हैं इस लेवल पे मल्टीपल टाइम जो है सपोर्ट और रजिस्टेंस लिया गया है। आप लोग खुद देख सकते हैं, ये देखिए मल्टीपल टाइम जो है यहाँ पे सपोर्ट और रजिस्टेंस लिया गया है। तो अगर कल के दिन यहाँ पे 15 मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाएगी तब हम यहाँ पे जो है कॉल बाय करेंगे और कम क्वांटिटी के साथ बाय करेंगे। और उसके बाद टारगेट यहाँ पे ज़्यादा नहीं, 50 पॉइंट का हम टारगेट रखेंगे जो कि अप्रॉक्सीमेट लेवल होगा 18,200 तक के लिए टारगेट के लिए हम यहाँ पे जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये तो हो गया गैप अप वाला सिनेरियो। अगर यहाँ पे 15 मिनट का कैंडल नहीं सस्टेन करती है तब हम यहाँ पे इमीडिएट पुट बाय करेंगे और पुट साइड की तरफ जो हमारा पहला टारगेट होगा, चलिए पहले हम इसको चार्ट को थोड़ा क्लियर कर लेते हैं ताकि हमें चीज़ें दिखाई दे सके। पहला टारगेट जो हमारा होगा यहाँ पे पुट साइड के तरफ निफ्टी के अंदर, वो होगा हमारा ये वाला लेवल दोस्तों। ठीक है दोस्तों, पहला टारगेट हमारा ये वाला होगा जो कि है 18,028 का लेवल। और नेक्स्ट टारगेट की बात करेंगे तो नेक्स्ट टारगेट हमारा रहेगा पुट साइड की तरफ निफ्टी के अंदर, वो रहेगा दोस्तों ये वाला लेवल जो कि अप्रोक्सीमेट लेवल है 17,949 का। ठीक है, और उसके बाद हम एसएल को ट्रेल करते जाएंगे। ठीक है दोस्तों, ये तो गैप अप वाला सिनेरियो हो गया। अगर यहाँ पे 15 मिनट का कैंडल नहीं सस्टेन कर पाएगी जो कि लेवल है 18,141 का, यहाँ पे मैंने आप लोगों को सारी कंडीशन जो है एक्सप्लेन कर दिया है और चीज़ें समझा करो। और कंडीशन जब यहाँ पे सर्टिफाइड कर देगा तब हम यहाँ पे ट्रेड लेंगे, अदरवाइज यहाँ पे ट्रेड नहीं लेंगे। अब सपोज करिए अगर कल के दिन निफ्टी गैप डाउन खुलती है, वो कौन सा लेवल होगा, चलिए हम मार्क कर लेते हैं ताकि आप लोग को चीज़ें पता लग सके। ये वाला लेवल होगा जो कि होगा 17,777 का। अगर यहाँ पे गैप डाउन खुलेगी तो हमें यहाँ पे इमीडिएट पुट नहीं बाई करना है। जब यहाँ पे 15 मिनट का कैंडल नहीं सस्टेन कर पाएगी तब हम यहाँ पे पुट बाई करेंगे और कम क्वांटिटी के साथ पुट बाई करेंगे और टारगेट यहाँ पे 50 पॉइंट ही रखेंगे। ठीक है दोस्तों, जब यहाँ पे 15 मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाएगी तब आप लोगों को अच्छा खासा यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिलेगा कॉल बाई करने का। ठीक है दोस्तों, तो पहला टारगेट हमारा कॉल साइड की तरफ रह सकता है निफ्टी के अंदर, वो जो लेवल होगा हमारा ये वाला लेवल होगा, ठीक है दोस्तों, ये वाला लेवल होगा जो कि लेवल है सत्रह हज़ार आठ सौ तिरानवे का, ठीक है दोस्तों। और दूसरा टारगेट की बात करेंगे यहाँ पे हमारा कॉल साइड की तरफ निफ्टी के अंदर, वो होगा ये वाला लेवल जो कि एक साइकोलॉजी का लेवल है अठारह हज़ार का। और उसके बाद हम यहाँ पे एसएल को ट्रेल करते जाएंगे, ठीक है दोस्तों। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन फ्लैट खुल जाती है, वो लेवल कौन-कौन से होंगे देख लीजिए। अगर कल के दिन सत्रह हज़ार आठ सौ तिरानवे से लेकर के अट्ठारह हज़ार के बीच में अगर कल के दिन Nifty flat little bit gap up या लिटिल बिट गैप डाउन खुलती है, ऐसे कंडीशन में हमें यहाँ ना कॉल बाय करना है ना पुट बाय करना है। जब तक लेवल ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन ना हो, या तो एक साइकोलॉजी का यहाँ पर लेवल ब्रेकआउट होगा तब हम यहाँ पे कम क्वांटिटी के साथ, और यहाँ पे रिस्की रह सकता है कॉल, यहाँ पे आप लोग जो है 50 पॉइंट के टारगेट के लिए जा सकते हैं कॉल साइड के तरफ, ठीक है दोस्तों। या फिर इस लेवल को ब्रेकडाउन करेगी तो पुट साइड की तरफ अच्छा खासा आप लोग को अपॉर्चुनिटी मिलेगा, जो कि लेवल है सत्रह हज़ार आठ सौ तिरानवे का। अगर इसको ब्रेकडाउन कर देगी तो आप लोग को अच्छा खासा मिलेगा यहाँ पे पुट की एंट्री, और टारगेट यहाँ पे ज़्यादा लंबा नहीं रखना है, 50 पॉइंट का ही टारगेट रखें ताकि आप लोग को जो है बेनिफिट मिलेगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद अगर लेवल टूटती है तो अच्छा खासा गिरावट देखने को मिल सकता है। ये जो लेवल अगर टूटती है कल के दिन सत्रह हज़ार सात सौ सतहत्तर का, तो अच्छा खासा नीचे की ओर आप लोगों को जो है रैली देखने को मिल सकता है सत्रह हज़ार पाँच सौ तक का, ठीक है दोस्तों। तो आशा करता हूँ Bank Nifty और निफ्टी के लेवल जो है आप लोगों को समझ में आ गई होगी, ठीक है दोस्तों। दोस्तों देखिए रूल्स को आप लोगों को फॉलो करना है, रूल्स के बिना नहीं चलना है हमें मार्केट के अंदर। हमें मार्केट के अंदर प्रॉफिट लेना है तो सारे रूल्स को फॉलो करने होंगे। आप लोग रूल्स को फॉलो नहीं करते हो, जिस कारण जो है आप लोग मार्केट के अंदर लॉस करते हो। रैंडमली ट्रेड करना, वीडियो को पूरा वॉच नहीं करना, एनालिसिस को देखना नहीं, उसके बाद कॉल और पुट के चक्कर में पड़ जाते हो, चार्ट को रीड नहीं करते हो आप लोग। देखिए जब तक आप चार्ट को रीड नहीं करोगे मार्केट के अंदर प्रॉफिट नहीं कमा सकते हो, ये मैं आपको गारंटी दे के कहता हूँ। तो मेरी सलाह माने आप लोग चार्ट को रीड करें, ज़्यादा से ज़्यादा चार्ट को रीड करें और उस पर जो है पेपर ट्रेड करें, उसके बाद ही आप लोग रियल मनी से ट्रेड करें, ठीक है दोस्तों। तो आशा करता हूँ सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होगी। तो देखिए दोस्तों, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक तो ज़रूर एक बनता है, लाइक आप लोग करते नहीं हैं, लाइक एक कर दिया करिए आप लोग, और दोस्तों में शेयर करें, बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ज़रूर क्लिक कर लें। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया हुआ है तो जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और प्लस चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।